Very good morning friends, और आज हम बात करेंगे ICMR के institutes के बारे में, that is the Indian Council of Medical Research Institutes, and there are around 31 institutes across India. तो जनरली जब आपको प्रोजेक्ट निकलता है तो आप जनरली ICMR के किसी इंस्टीट्यूट की आपको शॉर्ट फॉर्म मिलती है। फॉर एग्जांपल आपको NIV लिखा हुआ मिल गया या कोई और आपको इंस्टीट्यूट लिखा हुआ मिल गया, तो आपको जनरली समझने में दिक्कत होती है कि ये institutes आपके सिचुएटेड कहाँ हैं, वहाँ पर काम कैसा होता है, ये सारी चीज़ें हम देखेंगे। और ये जो institutes हैं ये आपके स्टेट वाइज डिवीज़न है और आप कोई कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम दे रहे हैं, चाहे वो आपका फार्मा का एग्ज़ाम हो, जीपैट हो, गेट हो, नाइपर हो, कोई भी आपका दूसरा एग्ज़ाम, वहाँ पर चांसेस रहते हैं कि इन रिसर्च इंस्टीट्यूट का स्पेशली कई बार ICMR अपने ही पेपर में ये पूछ लेता है कि उनका ये वाला इंस्टीट्यूट कोई भी ABC ये आपका कहाँ पर सिचुएटेड है या उसकी फुल फॉर्म क्या है। तो इस तरीके से आपसे काफ़ी चीज़ें पूछी जाती है। तो सबसे पहले ICMR की बात करें तो वन ऑफ the oldest जो मेडिकल बॉडी है ये वो है। स्टार्टिंग में इसको IRFA के नाम से जाना जाता था। डॉक्टर CG पंडित इनके फर्स्ट डायरेक्टर थे, लेकिन बाद में नाम चेंज किया गया और फिर नाम आपका ICMR हो गया, जो कि आपका Ministry of Health and Family Welfare के अंडर आता है। तो सबसे पहला इंस्टीट्यूट दिल्ली में है जो है आपका, यहाँ पर मैंने स्टेट वाइज डिवाइड किया है थोड़ा सा ताकि आपको पता लगता रहे, जो कि आपका मलेरिया का जिसमें आपका काम होता है, National Institute of Malaria Research, Sector 8 Dwarka. Next is the ICMR Institute of Medical Statistics, ये ICMR का हेडक्वार्टर भी है। अगर आपको कोई प्रोजेक्ट रिलेटेड, वर्कशॉप रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन देखनी है, आप ICMR के 31 इंस्टीट्यूट हैं तो आप सीधा हेडक्वार्टर की साइट पे चले जाइए, आपको ऑलमोस्ट हर information, most of the information आपको यहाँ पर icmrnic.in की साइट पे आपको मिल जाएगी। और जैसे मैं आपको शॉर्ट फॉर्म की बात कर रहा था, जैसे आप ICMR कहीं जॉब निकलते हैं तो वहाँ पर आपको NIMR लिखा हुआ मिलेगा, National Institute of Malaria Research. अगर हेडक्वार्टर्स में निकलती है तो वहाँ National Institute of Medical Statistics NIC लिखा हुआ मिलेगा, और ये आपको बहुत जगह मिलेगा, NIC जो है आपको बहुत जगह मेंशन मिलेगा। उसके बाद next is the Institute of Pathology, ये आपका सफदरजंग हॉस्पिटल के अंदर ही है। आप देखेंगे एम्स ICMR का हेडक्वार्टर और जो है आपका सफदरजंग हॉस्पिटल, या फिर अगर हम ये बोले इंस्टीट्यूट ऑफ पैथोलॉजी जो है, ये आपके बिल्कुल आसपास सिचुएटेड है। एम्स के सामने आपका सफदरजंग है, एम्स से आप थोड़ा सा आगे जाएंगे वहाँ आपका ICMR का हेडक्वार्टर आ जाएगा। तो बहुत पास पास हैं ये आपके तीनों के दिल्ली, ऑलमोस्ट ये दिल्ली वाले इंस्टीट्यूट जो हैं।
नेक्स्ट आप उत्तर प्रदेश में देखेंगे तो जो लेप्रोसी और दूसरे आपके माइकोबैक्टीरियल डिजीज हैं वो आपके उत्तर प्रदेश आगरा में जो है सिचुएटेड है। इसको आप जालमा इंस्टीट्यूट के नाम से जानते हैं, तो यहाँ पर आपको ईमेल आईडी में मिल जाएगा। Next cancer prevention and research, ये आपका नोएडा में है, जो कि आपका यूपीएससी के जो आपका यूपी के अंदर ही आता है। इसको आप जनरली निस्पर के नाम से जानते हो, जो आपका कैंसर का इंस्टीट्यूट है नोएडा में। उसके बाद आप देखेंगे एक और आपका इंस्टीट्यूट है गोरखपुर में, वो भी आपका यूपी में आता है। It is the regional medical research centre, ये आपका मेडिकल कॉलेज कैंपस के ही अंदर है। बाबा राघव दास जो मेडिकल कॉलेज कैंपस है ये उसी के आपका अंडर है, उसी के अंदर आता है ये ICMR regional medical research centre Gorakhpur. इसके बाद तमिलनाडु में देखें तो तमिलनाडु में आपके 3 या 4 ICMR के इंस्टीट्यूट है। First is the national institute of epidemiology. उसके बाद एंटोमोलॉजी का जो इंस्टीट्यूट है वो भी आपका जो है तमिलनाडु में ही है। कुछ मेन सिटी आपके चेन्नई में है और कुछ चेन्नई से बाहर है, तो आप उस तरीके से काउंट कर सकते हैं। जैसे ये चेन्नई में है, ये मदुरई में है, तो थोड़ा आपका इंस्टीट्यूट से आपका मेन सिटी से बाहर है। उसके बाद आप देखेंगे तमिलनाडु में जो एक और आपका रिसर्च इंस्टीट्यूट है वो तो आपका ट्यूबरक्लोसिस से है, ये भी आपका कंप्लीट चेन्नई में ही आपका आता है। तो आप यहाँ पर एक शॉर्ट फॉर्म जरूर देखते जाना है इनकी, कहाँ पर NIRT लिखा है, कहीं कहाँ पर आपका NICPR लिखा है, तो इससे आपको याद भी रहेगा। Next is the Rajasthan. Rajasthan में institute for implementation research on non communicable disease, जो भी आपकी नॉन कम्युनिकेबल डिजीज हैं ट्रांसफर नहीं होती हैं एक दूसरे से मिलने से, तो वो जो उन डिजीज़ की रिसर्च है वो आपका राजस्थान के सेंटर पे होती है, जोधपुर में। Next is Maharashtra. I think सबसे ज़्यादा रिसर्च इंस्टीट्यूट यहाँ पर है अगर हम महाराष्ट्र प्लस पुणे को काउंट कर लें तो। ICMR centre for research management and control of haemoglobinopathies NIH, जो कि आपका महाराष्ट्र में चंद्रपुर में है। उसके बाद इम्यूनोहेमेटोलॉजी, ये भी आपका महाराष्ट्र में। तो एक चीज़ आप थोड़ा सा देख सकते हैं कि आपका ब्लड से रिलेटेड जो काम है, यहाँ पे हीमोग्लोबिनोपैथीज था या हिमेटोलॉजी है, वो थोड़ा सा महाराष्ट्र की साइड ज़्यादा है। नेक्स्ट आप देखेंगे आपका रिप्रोडक्टिव एंड चाइल्ड हेल्थ, बहुत सारे प्रोजेक्ट्स यहाँ पर निकलते हैं, ये आपका मुंबई में है। उसके बाद नेशनल एड्स रिसर्च इंस्टीट्यूट, ये पुणे है, और इस पर बहुत बार आपका क्वेश्चन पूछा गया है कि नेशनल एड्स रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर है, तो ये आपका पुणे में है। अगर आप स्टेट की बात करेंगे तो वो आपका महाराष्ट्र आ जाएगा। उसके बाद महाराष्ट्र में आपका नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ virology, इसको NIV के नाम से आप जानते हैं, ये आपका पुणे में है, और ऑलमोस्ट वायरोलॉजी से जो काम है रिलेटेड वो आपका यहीं पर होता है सारा। उसके बाद पौंडुचेरी में आपका एक ही आपका जो रिसर्च इंस्टीट्यूट है ICMR vector control research centre, ये आपका पुडुचेरी में है।
Next आपका अंडमान निकोबार में एक इंस्टीट्यूट है पोर्ट ब्लेयर में, that is the ICMR regional medical research centre. Generally आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है जहाँ पर आपके स्पेशलाइज तरीके से जो है वो काम होता है, किसी चीज़ में स्पेशलाइजेशन है तो वहाँ पर उस तरीके का काम आप देखते हैं कि रीजनल मेडिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट है तो वो उसका काम आपका यहाँ होगा। उसके बाद बिहार में आपका एक रिसर्च इंस्टीट्यूट है, that is the ICMR Rajendra memorial research institute of medical science, ये आपका पटना बिहार में है। उसके बाद कोलकाता में आपके 2 या 3 इंस्टीट्यूट हैं। सबसे पहले centre for ageing and mental health, ये आपका कोलकाता में ही है। उसके बाद क्लोरा एंड एंटरिक डिजीज, जो आपका GIT से रिलेटेड काम है वो आपका यहाँ पर होता है। उसके बाद असम में आपका regional medical research centre north east region में डिब्रूगढ़ में है। फिर हैदराबाद में आपके 2 या 3 इंस्टीट्यूट हैं। सबसे पहला animal resource and faculty for biomedical research, यहाँ पर बहुत सारे आपकी प्रोजेक्ट निकलते हैं क्योंकि यहाँ पर एनिमल्स और ह्यूमंस दोनों से रिलेटेड जो काम है वो आपका अच्छा होता है। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूट्रिशन, इसकी बहुत सारी आपको वर्कशॉप जो है मिलेंगी, इसको आप ऑलमोस्ट NIN के नाम से जानते हैं कि आपका न्यूट्रिशन का जो इंस्टीट्यूट है। नेक्स्ट मध्य प्रदेश में आपका देखेंगे institute of research in tribal health and environmental health, तो ये जो है आपके मध्य प्रदेश में है। मध्य प्रदेश में ये आपका Bhopal memorial hospital and research centre है, ये आपका प्रॉपर आपका भोपाल के अंदर ही आता है। उसके बाद उड़ीसा में रीजनल मेडिकल रिसर्च सेंटर है। फिर कर्नाटका में डिजीज इंफॉर्मेटिक्स एंड रिसर्च, ये आपका एक इम्पॉर्टेंट जो है इंस्टीट्यूट है और इसको लेकर पूछा जाता है। ऑक्यूपेशनल हेल्थ सेंटर बेंगलुरु में है, इसको लेकर भी क्वेश्चन आते हैं। एक और आपका जो सेंटर है वो आपका ट्रेडिशनल मेडिसिन से लेकर है, आजकल बहुत आपका हर्बल ड्रग्स पे काम हो रहा है तो उसको लेकर यहाँ पर काम ज़्यादा होता है, ICMR national institute of traditional medicine. उसके बाद Gujarat, it is of the occupational health, और गुजरात में आपका एक ही इंस्टीट्यूट है। जैसे महाराष्ट्र में आपने देखा 5 हैं, दिल्ली में 3 हैं, हैदराबाद में 3 हैं, कर्नाटका में 3 हैं, बिहार में 1 है, असम में 1 है, अंडमान निकोबार में 1 है, आपका पौंडुचेरी में 1 है। इस तरीके से गुजरात में भी आपका एक ही आपका इंस्टीट्यूट है। तो आप इस तरीके से भी याद रख सकते हैं कि कहाँ पर 5 हैं, 3 हैं, 3 हैं, तो आप ऑलमोस्ट 31 कवर कर जाएंगे इस तरीके से। जो रीजनल सेंटर्स हैं उनको आपको ज़्यादा याद रखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि जहाँ पर कोई पर्टिकुलर काम होता है वो आपसे ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो it is the ICMR institute of occupational health and this is all about the ICMR institute. There are the 31 institutes. I hope you get some valuable information from this video. Thank you so much and all the best.